मुलतानी मिट्टी हम सबकी फेवरेट इंग्रीडियंट है मुलतानी मिट्टी हम सबकी स्किन से एकने और पिमपल जैसी समस्या को दूर करती है और हमारी स्किन से डलनेस भी हटा देती है सिंस 18th century से इसलिए लोग इसको स्किन केर में यूज़ करना पसंद करते हैं और आज भी popular brand अपने product में मुलतानी मिट्टी का यूज़ करते हैं पर अगर हम मुलतानी मिट्टी को अलग से यूज़ करेंगे न तो वो आपको बहुत benefit देगी तो आईए मैं आपको बताती हूँ कि मुलतानी मिट्टी को आप किस किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं मुलतानी मिट्टी for open pores अगर आपके open pores हैं तो आप मुलतानी मिट्टी में टामाटर का रस मिलाकर एक अच्छा सा face pack बनाएए 20-25 मिनट के लिए उसको face पर रखिए और जब आप face pack को face पर लगाएंगे न तो आपका face clean और dry होना चाहिए 20-25 मिनट बाद आप face wash कर लीजिए और उसके बाद आपको moisturizer ज़रूर लगाना है second is skin brightening bleach अगर आप पालर जाओगे ना आपकी tanning हटवाने के लिए तो पालर वाला आपको सचेस्ट करेंगे कि आप bleach करवा लीजिए पर bleach को आपको कर देना है अब बिक नो bleach आपको बिल्कुल नहीं करवानी है क्योंकि वह आपकी skin को burn भी कर सकता है bleach आपकी skin को जला देता है जी हां तो हम बनाएंगे natural ingredient से bleach घर पर ही जिसे लगा कर आपको कोई नुकसान नहीं होगा बलकि फायदा ही होगा तो इसके लिए आपको चाहिए दो चम्मच मुलतानी मिट्टी उसमें आपको डालना है एक चम्मच lemon juice अब इसमें हम add करेंगे एक चम्मच honey और एक चम्मच दही सबको अच्छे तरह से mix कर लो clean और dry face पर इसको लगा लो और फिर 15-20 मिनट के बाद face wash कर लो और wash करने के बा तरह कि dry skin वाले कैसे यूजज करें. जी हाँ मुलतानी मिट्टी dry skin वालो के लिए बनी ही नहीं है लेकिन फिर भी आप आपको मुलतानी मिट्टी के goodness चाहिए. तो Dry skin वाले इसे कैसे यूजज कर सकते हैं मैं बताती हूं. उसके लिए आपको चाहिए सबसे पहले दो चम्मच मुलतानी मिट्टी, अब हमारी आज की वीडियो का हीरो है मुलतानी मिट्टी, तो मुलतानी मिट्टी तो आपको हर फेस पैक में चाहिए ही होगा, तो आपको चाहिए दो चम्मच मुलतानी मिट्टी, एक चम्मच मिल्क, एक चमबच हनी और एक चमबच ग्लीसरीन जी हाँ ये ग्लीसरीन जो ब्यूटिफुल सा कलरलेस लिक्वीड है ये हमारी ड्राय स्किन के लिए वर्दान है इन सब को आप अच्छी तरह से मिक्स कर लो और अपने फेस पर 20-25 मिनट के लिए लगा लो पर अगर आपकी ड्राय स्किन है तो आपको एक चीज़ का ध्यान रखना होगा कि आपको ये फेस पैकना सूखने से पहले ही वाश कर देना है वर्ने ये आपकी स्किन को और ड्राय बना सकता है वैसे तो इसमें ग्लीसरीन है, हनी है, ऐसी नौबत नहीं आएगी पर फिर भी आप सूखने से पहले ही फेस वाश कर लीजिए और फेस वाश करने के बाद आपको भी अपने स्किन पर मॉस्चराइजर ज़रूर से लगाना है ये तीन रेमेडी मैंने आपको बताई है इन में से कौन सी आपकी फेवरेट है, मुझे कॉमेंट करके ज़रूर बताईए साथ ही वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए